बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam O Alaikum viewers, welcome to my channel easy kitchen recipes. तो आज मैं आप लोगों के साथ suji ka tukri wala halwa की recipe share करूंगी। यही रिवायती recipe मैं आपसे बहुत ही Easy मेथड के साथ बनाना सिखाऊंगी और ये बहुत ही जायकेदार लाजवाब बनता है। स्टेप बाय स्टेप आपसे recipe share करूंगी, तो इनको आपने फॉलो करना है तो इंशाअल्लाह आपका halwa भी परफेक्ट बनेगा। तो मज़ेदार सी recipe हम किस तरह बनाएंगे, तो recipe शुरू करने से पहले आप सभी व्यूअर्स से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो जल्दी से हमारा चैनल ज़रूर subscribe कर लें। तो चलिए ज़बरदस्ती recipe हम किस तरह बनाएंगे तो इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले ली है suji, हमने एक कप ली है। थ्री फोर्थ कप हमने इसके अंदर चीनी शामिल करनी है और हाफ कप इसके अंदर हम शामिल करेंगे घी। और इसी के साथ ही चार से पाँच अदद हम इलायची के दाने इस्तेमाल करेंगे। इनको कूट लेंगे, हम कूट के इस्तेमाल करेंगे। और इसी के साथ ही हमने इसके अंदर कुछ बादाम शामिल करने हैं, एज अ गार्निश हम इसके अंदर शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हमने क्या करना है कि जिस बर्तन में हमने इसको सेट करना है ना, तो इसको हमने पहले से ग्रीस कर लिया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि हम एक कढ़ाई में suji शामिल कर देंगे। अच्छा, अभी हमने कोई घी या कुछ भी हमने इसके अंदर शामिल किया नहीं किया है, जस्ट हमने इसके अंदर अभी suji शामिल करी है। तो बस अब suji को हमने बहुत ही अच्छे से इसकी भुनाई कर लेनी है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे हम इसकी भुनाई नहीं करेंगे, इसका, इसकी फ्लेम हमने मीडियम रखी हुई है और इसको हमने अच्छे से इसको भून लेना है। थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हम इसकी भुनाई करेंगे। तो इसको छोड़ना नहीं है, आपने लगातार इसके अंदर चम्मच चलाते रहना है और बहुत ही अच्छे से इसकी भुनाई कर लेनी है। तो ज़बरदस्त हमारा suji ka halwa भुन चुका है। देखिए इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है और बहुत ही ज़बरदस्ती इसके अंदर से खुशबू आने लगी है। तो हमारा ये halwa अच्छे से भुन चुका है और अलग से हमने इसको अब बाउल में निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसी कढ़ाई में हमने घी शामिल कर देना है हाफ कप, और घी के अंदर हम शामिल करेंगे इलायची के दाने। इलायची के दाने शामिल करने के बाद इसको हमने थोड़ा सा फ्राई कर लेना है ताकि बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ जाए। तो जैसे ही इलायची के दाने थोड़े से फ्राई हो जाएंगे तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे चीनी। थ्री फोर्थ कप हमने इसके अंदर चीनी शामिल करी है।
और चीनी के साथ ही हम इसके अंदर शामिल कर देंगे हाफ़ कप के जितना पानी। और बस हमने क्या करना है, इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इतना पकाना है कि चीनी हमारी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। कोई एक तार या दो तार का इसके अंदर शीरा नहीं हम बनाएंगे, जस्ट हमने इतना पकाना है कि हमारी चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए इसके अंदर। अच्छा, बहुत ज़्यादा हमें गाढ़ा शीरा भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा हम इसका लिक्विड शीरा भी नहीं बनाएंगे। तो ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है। तो हमारा शीरा बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम क्या करेंगे कि इसके अंदर हम अप, हमने जो सूजी भून के रखी थी वो शामिल कर देंगे और जस्ट हमने इसको मिक्स कर लेना है। एक से दो मिनट हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। और चैनल पर नए हैं तो जनाब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम मज़ेदार सी रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो यहाँ देखिए हमारा suji ka halwa बहुत ही अच्छे से बन चुका है। तो अब हम इसको सेट कर लेंगे। जो हमने ग्रीस करके बर्तन अपना रखा हुआ था हमने उसके अंदर शामिल कर लेना है। अच्छा, ये स्टेप आपको बहुत जल्दी जल्दी करना है क्योंकि हमारा halwa जमना शुरू हो जाता है। इसको बिल्कुल भी यहाँ पर आपने छोड़ना नहीं है, बहुत ही जल्दी जल्दी आपने इसको सेट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से सेट कर लिया है और ऊपर से हमने बादाम से इसको खूबसूरत सा गार्निश कर लिया है। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जिस शेप में आपको पसंद है आप वो शेप इसको इसकी कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमारा बहुत ही ज़बरदस्त सा हमारा suji ka halwa बनकर बिल्कुल रेडी है। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी, तो ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो अब तक के लिए इतना ही। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपीज़ लेकर फिर हाज़िर होंगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Allah Hafiz.